Welcome guys, कैसे हो आप लोग? तो ये है bajaj pulsar की ऑल न्यू N160। आज की वीडियो में इसके pros and cons की बात करेंगे। अगर आप इसका कंप्लीट review देखना चाहते हो, ऑलरेडी मैंने कर रखा है, चैनल पे जाके देख सकते हो। और इसको मैंने हर जगह टेस्ट किया हुआ है, सुबह से लेकर शाम तक हमने इसको चलाया है, ऑफ रोड भी किया है, नॉर्मल सिटी में भी चलाया है, ओपन रोड में भी चलाया है। तो हर जगह का एक्सपीरियंस है अभी मेरे पास। तो इसमें क्या कमियां हैं, क्या क्या कमियां मुझे अभी तक फील हुई, क्या इसके अच्छे पॉइंट्स हैं, आज की वीडियो में कवर करेंगे। कमियां तो वैसे ज़्यादा है नहीं, अच्छे पॉइंट्स से मुझे अभी तक नज़र आए, तो वो क्या क्या अच्छे पॉइंट्स हैं आपको क्लियर हो जाएंगे।
ओके, तो सबसे पहले प्रोज की बात करते हैं। तो पहली चीज़ जो मुझे N160 की पसंद आई वो है इसका लुक्स, डिज़ाइन और इसकी फिट एंड फिनिश। अब देखो लुक्स का तो सब्जेक्टिव होता है, मैं कई बार बोलता हूँ, लेकिन इसका लुक जब आप देखोगे ना, कहीं से भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ओवरवर्क हो गया या यहाँ पे काम नहीं किया गया है, हर जगह से प्रोपोर्शनल लगती है। आप फ्रंट देखो इसका, काफ़ी अच्छा लगता है, देख सकते हो आप। पूरी जो बाइक का लुक है ना, वो इसका जो एल्डर सिबलिंग N250 है उससे इंस्पायर्ड है। ऐसे ही आप इसका टैंक का प्रोफाइल देखो, काफ़ी स्लीक लगती है और देखने में ना आपको कॉम्पैक्ट भी लगेगी। तो हर जगह से इसका लुक बहुत कमाल का है, डिज़ाइन बहुत कमाल की है। और ऐसा है कि जब आप इसको लेके जाओगे ना रोड में तो नोटिस करेंगे लोग, क्योंकि ये बाइक अभी न्यू है मार्केट में, N250 भी नई ही लॉन्च हुई है, एक साल हुआ उसको, और एक साल भी नहीं हुआ अगर सही बोले तो। फिट एंड फिनिश में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं मिली, हर जगह जो पैनल गैप्स हैं वो बहुत सही लगे। और जनरली मैं बजाज के साथ तो देखता ही हूँ भाई, क्योंकि बजाज में पहले हमें देखने को मिलता था कि कहीं ना कहीं फिट एंड फिनिश में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता था, लेकिन इसके साथ सब एक नंबर है। फिट एंड फिनिश जैसे मैंने देखा, स्विच गियर की क्वालिटी बहुत अच्छी है, टैंक में जो छोटे-छोटे पैनल्स लगाए गए हैं वहाँ पे भी बहुत अच्छी फिनिश दी गई है। तो हाँ, design and fit and finish इसका पहला प्रोज हो गया। सेकंड प्रोज है कि इसमें ना डुअल चैनल ABS देखने को मिलता है। अब आप देखो इस सेगमेंट में जितनी भी मोटरसाइकिल है 160 सीसी की, सब में ABS तो है बट सिंगल चैनल वाला है, लेकिन ये सिंगल मोटरसाइकिल है 160 सीसी की एंट्री लेवल स्पोर्ट्स बाइक जिसमें डुअल चैनल ABS दिया गया है। और इसी के साथ ना इसकी ब्रेकिंग भी ओवरऑल बहुत अच्छी है। अब जैसे हम लोग जब इसको चला रहे थे पुणे की सड़कों में तो बारिश का टाइम था, बारिश बहुत जम के हो रही थी, हर जगह ना रोड बहुत गीली गीली सी थी, तो वहाँ पे ब्रेकिंग मुझे बहुत अच्छी लगी। और डुअल चैनल ABS की आपको सेफ्टी भी मिलती है। तो सेकंड प्रोज है इसकी ब्रेकिंग। थर्ड प्रोज है इसका इंजन। इसका इंजन मुझे बहुत कमाल का लगा। वैसे तो इसमें 2 वेल्व का इंजन देखने को मिलता है, जैसे आप देखो, आ, आर टी आर टू भी आती थी पहले, अभी भी आती है हालांकि। और इसका जो राइवल बजाज में ही देखो तो NS160 है, उसमें फोर वी का इंजन है। तो ये टू वी तो है, बट टू वी से क्या होता है कि हमें ऐसा लगता है कहीं वाइब्रेशन वगैरह तो नहीं हो रहे हैं, तो इसके साथ बिल्कुल भी नहीं है। इंजन मुझे बहुत स्मूथ लगा। और जैसे मैं बोलता हूँ स्मूथ है तो लोगों को लगता है कि बजाज का इंजन इतना स्मूथ कैसे हो सकता है, एक्चुअल में ये स्मूथ है। जब आप चलाते हो तो आपका इनिशियल आरपीएम हो या आप एक हाई आरपीएम में भी होते हो ना, तो वाइब्रेशंस आपको नहीं फील होते जनरल राइडिंग कंडीशन में। ऐसा नहीं कि आप इसको पूरा रेड लाइन टच कर रहे हो, वहाँ पे तो कोई भी बाइक वाइब्रेट करेगी, बट इन जनरल वाइब्रेशन नहीं होता। बहुत कंफर्टेबल होकर आप चला पाओगे। और इंजन रिस्पॉन्सिव है, स्मूथ है, क्लच भी लाइट है, तो ओवरऑल जो पूरा इंजन का मैकेनिज्म है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगा। गियर बॉक्स भी अच्छा है बेसिकली। फोर्थ और सबसे लास्ट प्रोज जो मुझे इसमें लगा वो है इसकी कंफर्ट और इसकी प्रैक्टिकलिटी। अब ये बाइक ना, आ, ऐसी है कि कॉम्पैक्ट है पहली बात तो। वेट हालांकि बहुत कम नहीं है, लगभग 152 केजी के आसपास का वेट है, जो कि ज़्यादा है। बट ओवरऑल ना इसकी डिज़ाइन और जब आप इसमें बैठते हो ना तो आपको कॉम्पैक्ट फील होता है। जैसे मेरी हाइट फाइव एट है, ये आप देख सकते हो मेरे हिसाब से कैसी लग रही है मुझे, तो मुझे दोनों पैर टच करने में कोई ऐसी दिक्कत नहीं लगी। इसी के साथ जो पूरा पॉस्चर बनता है वो भी बहुत कमांडिंग है। अपराइट बैठते हो आप, हैंडल बार बहुत ज़्यादा वाइड नहीं है, नैरो नहीं है, तो ओवरऑल सिटी में जब आप चलाते हो तो आपका कमांड बहुत अच्छा रहता है। तो मेरे हिसाब से सिटी फ्रेंडली ज़्यादा है और हाईवे में भी आप इसको चला सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ अगेन इसकी कंफर्ट और इसकी प्रैक्टिकलिटी भी एक इसका एडवांटेज है। तो ये चार प्रोज हो गए। अब यार ऐसा तो है नहीं कि कोई भी बाइक हो उसमें कॉन्स ना हो, तो इसमें भी है, तो क्या क्या है वो देखते हैं। देखो कोई मेजर बहुत बड़ा कॉन्स तो नहीं है, बट एक दो हैं जो कि मुझे लगे, वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, क्योंकि हम लोगों ने इस बाइक के साथ पूरा दिन स्पेंड किया हुआ है, कुछ ना कुछ हम लोगों को फील हुआ। तो पहली चीज़ जो मुझे फील हुई कि इसमें कमी है वो ये है कि भाई में ना स्मार्टफोन कनेक्टिविटी नहीं है। बहुत सारे लोगों को लगेगा कि कोई कमी नहीं है, तो बिल्कुल ऐसा उनके लिए हो सकता है। बट जैसे अभी आप देखो तो इतनी सारी मोटरसाइकिल आ रही हैं, सभी में कनेक्टेड फीचर्स आ रहे हैं, फ़ोन कनेक्ट कर सकते हो आप। आ, हीरो की मोटरसाइकिल में आ रहा है, आप देखो हंड्रेड सी सी की जो मोटरसाइकिल उसमें आ रहा है, टी वी एस भी दे रहा है, आर टी आर में दे रहा है, रेडर में दे रहा है, सभी में दे रहा है। तो आप देखो तो यार मैक्सिमम अभी मोटरसाइकिल, इनफैक्ट रॉयल इनफील्ड ने भी अपना वो नेविगेशन कनेक्ट का एसेसरीज लॉन्च करी है। तो जब सभी ब्रांड दे रहे हैं तो वो चीज़ कहीं ना कहीं बहुत सारे कंज्यूमर को ये इसमें मिसिंग लगेगी। आपको ये कमी लगती है कि नहीं बताओ कमेंट बॉक्स में। बाकी इसमें यूएसबी चार्जिंग वगैरह दिया गया है तो आप चार्ज वगैरह कर पाओगे। सेकंड कमी जो मैंने फील करी चलाते टाइम कि यार इंजन बहुत अच्छा है, स्मूथ है, सब कुछ अच्छा है, मिड रेंज अच्छा है, बट इनिशियली ना कहीं कहीं पे मुझे लगा कि थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है। मतलब कह सकते हो आप थोड़ा सा पिकअप में कहीं कहीं पे इनिशियली ऐसा मुझे लग रहा था वो कि वो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा सा वो कमी आती है। क्या सीधा सीधा बोलूँ, थोड़ा सा मुझे इंजन इसका टॉर्क ही कम लगा इनिशियल आरपीएम पे, तो वो एक कमी है। ये आप जाके बाइक का टेस्ट राइड लेना, आपको लगे तो ठीक है, नहीं तो आपके लिए कमी हुई नहीं। इसका वेट भी थोड़ा सा ज़्यादा है दूसरे इसके राइवल के कंपैरिजन में, 152 केजी का है, तो वो भी आप देख लेना। और शायद वेट की वजह से भी ऐसा हो रहा है कि भाई इनिशियली थोड़ा सा रिस्पॉन्स लेने में कहीं कहीं पे डिले हो रहा है। एक और कौन से यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा वो ये है कि यार ये ना मुझे लगता है कि अपने ही ब्रांड की मोटरसाइकिल को कंपटीशन देने वाली है। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इनकी सेम इसी सेगमेंट में एन एस वन सिक्सटी आती है जो कि फोर वेल्व है, इंजन बहुत अच्छा है, तो बहुत सारे बायर सभी कंफ्यूज हो जाएंगे। एन एस वन सिक्सटी वाले इसको ख़रीदना चाहेंगे, या बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि जिनको ये पसंद है, लेकिन जब वो एन एस वन सिक्सटी को चलाएंगे तो शायद वो उनको पसंद आए। बाकी गाइज ओवरऑल बाइक बहुत अच्छी है, आप ले सकते हो, चलाने में बहुत अच्छी है। ओवरऑल मतलब बोलूँ तो वैल्यू फॉर मनी मोटरसाइकिल है ये, अपने सेगमेंट में अच्छा स्टैंड करती है ये। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। हाँ कंप्लीट रिव्यू देख लेना, आई बटन में है, वहाँ से आप देख सकते हो।